जारी हो गई है इसे लेकर इस वक्त अपडेट मिल रहा है और जाहिरा तोर पर जो महमान है राजनीती से जुड़े हुए उनकी भी नजर इस खबर पर जरूर होगी बीजेपी की दूसरे लिस जारी मध्यप्रदेश के अगर बात कर लिए आप 5 सीटे होल्ड पर है और क्या वो 5 सीटे आज डिकलेर हो पाती है ये एक बड़ा सवाल रहेगा भारती जरता पार्टी ने बड़ी खबर आपको बता रहे हैं बीजेपी की सेकेंड लिस से जुड़ी हुई हाला के यहाँ पर विसेन की बेटी का नाम निकल कर सामने आ रहा था लेकिन आप ये बड़ा अपडेट आपको बता दे हैं बालाघाट से भारती पारधी को मौका दिया गया उजेन से अनिल फिरोजिया और ये हमारे मुक्यवंत्री जी का गढ़ है और चिंदवाला से यहाँ चिंदवाला से भी नाम सामने आ गया है चिंदवाला से किसको दिया है टिकेट आपको बताते हैं थोड़ी देर में बालाघाट से भारती पारधी उजेन से अनिल फिरोजिया को भारती जंदा पारधी टिकेट दिया है चिंदवाला से विवेक बार बार कॉंग्रिस को। चाहे पिता हों चाहे पुटरों हों उन्हें मुकाबला दे रहें, तककर दे रहें। विवेक बंटी साहु युवा के तौर पर अपनी पहचान मना चुके है वो कह रहें कि ठीक है अगर कमनलाथ को बेटे की तरह इंटर्ड्यूस किया गया अब आपका ये बेटा आपसे मौका चाहता है चिन्वाला से विवेग बंटी साहू और ये तीन सीजे हो गई उजयन हो गया, बालाघाट हो गया, छिन्वाला हो गया धार से सावित्री ठाकुर को उमीद्वार बनाया है सावित्री ठाकुर पर अपना विश्वास महिला प्रत्याश्यों को बीजेपी ने इस्वर आगे किया है लालित पहली लिस्ट अगर अब देख ली जाए पहली इन दोर से शंकर लालवानी रिपीट ये नाम लगबगत है था न्यूज 18 लगातार ये आपको बता रहा था बिल्कुल और कहा गया बहुत बीचे बयान आये ट्विस्ट आये वापस लिए गए लेकिन शंकर लालवानी के नाम पर मोहर लगा दी है और कल मेरा ख्याल है आप इसे जोड़ भी रही थी CAA को लेकर लेकर ये नहीं बड़ा काम किया है बिल्कुल CAA को लेकर लगातार यहां पर बाद उठा रहे थे और उसी का फायदा मिला शंकर लालवानी के नाम पर वापस ले मोहर वापस ले भरोसा हाला के बीच में कैलाश विजय वरगी ने जो बयान दिया उससे थोड़े संशाई की इस्तिती बन गई लेकिन आखिर कार शंकर लालवानी और जैसे ही CAA का एलान हुआ यह लगभगता है मान लिया गया इन दौर सीट और उज्जैन इस पर धरसल बीजेपी के लिए पेज बहुत ज़ादा थे बहाई और ताई एक यहां पर काम करता है पुराने सांसंक को रिपीट करने का एक फेक्टर यहां पर काम करता है महिलाओं को टिकट देने का एक दबाओ भी था 195 में से याद करिए पिछली लिस्ट मैं आपना आपको बताओं कि तक्रीवन 20 वीसद महिलाओं को टिकट दिया गया है बिल्कुर शंकर लालवानी के नाम पर संशे जिताय था कलाश विजे बरगे ने लेकिन दिल्ली बोहाल शंकर लालवानी और टिकेट दिकेट पक्तर यहां पर हो गया है CA के लेकर आवाज उठाने का फाइदा मिला और यहां लगातार धार से सावित्री ठाकूर पर भरोसा उज्जैन से वापस सिटिंग MP को अपनी फिरोजिया को टिकेट दिया है B.J.P. ने वापस विश्वास दिखा है 5 की 5 सिटि जो होल पर थी वो डेकलेर हो गई है तो लगातार जो उज्जैन से नाम निकल कर सामने आ रहा था ग्राफिक्स के जरीये में आपको बता रहा है जो नाम उज्जैन से निकल कर सामने आ रहा है एक जाटवा सरनेम आपने सुनाओगा डॉक्टर प्रभुला जाटव है और वो बहुत करीबी माने जाते हैं डॉक्टर मोहन यादाओ के इसके चलते फैसला आला कमान ने लिया और मौका अनिल फिरूजिया को धार से सावित्री ठाकुर मैदान में इन दौर से शंकरलालवानी मैदान में छिनवाडा से विवेक बंटी साहू एक तरह से पिछली बार नथन शाह यहापर थे और वोट का परसेंटेज यानि तकरीबन 30,000 का विनिंग मार्जिन था इस लिहास से अगर देखा जाए तो क्या विवेक बंटी साहू उस जगा तक पहुँच पा रहे है जीत पा रहे है ये सब जनादेश की बाते ये आगे क्लियर होगा विवेक बंटी साहू चंद्राणा से सावित्री ठाकुरधार से भारती पारधी बालाघाट से यहाँ से नाम मौसम विसेन का भी चल रहा था जिन्हें विधान साबा का टिकट दिया गया लेकिन खड़े उनके पिता हुए एन वक्त पर मौसम विसेन की तरफ से ये पता चला के साब वो बीमार है उनका भी नाम यहाँ से चल रहा था ये पारम पर एक सीट है इस परिवार के तो धार से सावित्री ठाकूर पर अपना विश्वास पार्टी ने यहाँ दिखाया है पहले भी सांसर रह चुकी है सावित्री ठाकूर और अब एक बार फिर चुनावी मैदान में विजेपी नेए पांτι सी ए होल पर थी पहलीक्ट में 24 सीटों के नाम थे और अब सेकंड लिस्ट में बची वी 5 सीटों के नाम यहाँ सामने आ गए शैलेंद्र चोहाल हमारे सायोग की चुड़ गें शैलेंद्र बिजेपी की सेकेंड नेस और पांचों की पांच नाम डेकलेर एंपी के लिए बच्चे जो हुए थे एक बार फिर से उन पर बरोसा जता है तीन बार के सांसे चातर सिंग दरवार का टिकेट काटा है यहाँ पर सावितरी ठाकूर को फिर से मोका मिला है इसी तरह बाला घात से चोकाने वाला नाम डाक्टर भारती पारदी को टिकेट दिया गया है पारदी काफी समय से सक्री रही संग्ठन में और अभी तक कोई बड़ी प्रोफाइल आई थी लेकिन उन्हें सांसत का टिकेट देकर पार्टी ने चुका यहां पर दोरी संकर बिसेन की जो बेटी है मंत्री पूरु उनकी मोसम बिसेन का नाम सबसे आगे था लेकिन उनकी जगह डक्टर भारती पारधी को ट हो सकता है लेकिन यहां पर पाइटी ने यहां पर फिर से सांसत शंकर लालवानी पर भरोसा जताया यह और संकर लालवानी यहां पर पिछले चुनाऊ में भी काफी बड़े मार्जिन से जीते थे और एक बार फिर उनी को पाइटी ने टिकेट दिया है और दूसरा टिकेट उजेन से भी रिपिट हुआ है जो अनिल फिरोजिया उन्हें वापस से टिकेट दिया गया है फिरोजिया के नाम को लेकर भी काफी अस्मंजस की श्तिति थी लेकिन एक बाद फिर यहां जिला द्यक्षे बीजेपी के और दूसरी बड़ी यह बात है कि उन्होंने कमलनाथ को चुनाओं में काफी कड़ी टक्कर भी दीती तो यहां पर बंटी साहू अम नकुलनाथ के सामने होंगे काफी यहां पर टक्कर देखने को मिलेगी चुनाओं में और यह लग रहा ह एक और बात जो समझ से परे है इन दौर को लेकर मेरा मेरा ख्याल है ऐसा शैलेंद्र राजनीती के जानकार ऐसा कहते हैं कि वहां के भाईताई के समीकरंड और इन सब से तर क्या CAA का भी एफेक्ट है क्योंकि शांसद शंकर लालवानी तब सवालों के घेरे में आ गए थे ज ललित बिल्कुल देखा आपने बिल्कुल सही बात कहिए यही बात है हमने संक्ठन से भी कुछ नेताओं से बात की थी क्योंकि यहां पर बार बार यह बात आ रही थी कि इंदोर से किसी महिला चेरे को टिकिट दिया जा सकता है अगर आपने केलास विजेवरगी का बयान अगर राष्टी मासा उनके मुझ से भी बात निकली थी कि यहां पर संकर लालवानी का टिकिट तो कट गया कोई महिला को मिल सकता है यह बात आई थी हलाकि उन्हें बाद में अपना बयान वापस लेना पड़ा था लेकिन सी एका जो इफेक्ट है क्योंकि सी एक के कारण ही संकर लालवानी का टिकेट वापस हुआ है इसे वो क्योंकि सिंधी समुदाय का प्रतिनीदित करते हैं और ये बात सामने आई भी थी कि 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 सी शिंदी का टिकेट सांसत का काटा जाएगा समाज का तो गलत में से जाएगा और अभी सी ये लाग हुआ इसी वज़ा से संकर लालवानी पर फिर बरुसा जताया गया है और एक बार फिर संकर लालवानी यहां पर चुनाव मेदान में उतारे गया शायद वजय यह भी है आपने सिंधी समाज का जिक्र किया आजादी के बाद जो शरणार्थी पहुंचे थे उनके एक बड़ी बसाहट जो थी मेरा ख्या जी बिल्कुल यही बात है हमारे साथ अभी यहां पर सिंधी निता है बड़े जो भाजपा के प्रवक्ता भी रहे प्रकास मीड़ चंदानी भी मौजूद है हम उनसे भी बात करते हैं यह भी काफी समय से यहां पर प्रतिनीद करते रहे एक बार फिर इन दोर से शंकर लाल जी सिंधी समाज के सीनियर लीडर रहे हैं और भारती जनता पार्टी में भी बहुत वरिष्ट नेता हैं और उनका जो कारेकाल रहा मुझे लगता है कि अच्छा कारेकाल रहा है और तमाम बार उन्होंने सिंधी समाज की बातें पार्लियमेंट के अंदर रखी हैं उन्हों अपनि शप्षत माणी अपटावज कंदम इनमती और पंड और अंच्छीचλιग व्यक्ति व्यक्ति एवे द वाइं gosp और उन्दोर को चल Okay सब सब में के रहा हैं करा रहे हैं मानिक जी कम कर रहा हैं क्यलाज जी से embrace कर रहा है तो उनोंने मदद بी करी यह मेरी जानकारी में है और इसलिए अच्छा हुआ है जो भी हुआ अच्छा हुआ देखें बिल्कुल और सही का अपने शैलेंद्र और यही वज़ा है कि अब चुकी एकदम से अचानक से मामला भी सामने आ गया है और यह भी सही है कि उन्होंने सिंदी भाशा में वक्तव भी दिये शपत ली यह वाकई जो बड़ी बात है उस ल प्लीज देखें बिल्कुल धार को सावित्री ठाकूर के लिए धार नया नहीं है वो धार में 2014 में जीती थी और उन्होंने जो नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंगार जो अभी यूत चेहरा है जो कॉंग्रेस के दो बड़े चेहरे जीतू पटवारी उमंग सिंगा उनी उमं सामान में चेहरा है और कहीं ना कहीं बीजेपी की एक रणीती भी ती की महिला नेत्रियों को मोका देना है तो जब समिक्रन सारे बदले तो सावित्री ठाकूर उसमें फिट बेठी और अगर बात करे जाया तो यहां पर जो लो विधान सबाद चुना हुआ था चार महीने करने की जरूरत है कि इंदौर खंडपीट ने का है कि धार भोश्चाला का एसाई सर्वे होगा यह बड़ा गेम चेंजर है इसमें तबदीली लाएगा पोलराइजेशन बढ़ाएगा बिलकुल देखिए धार भोश्चाला को जो हाई कोट का जो फैसला आया उसके वापसे सर्वे होगा तो निश्चिती धार भोश्चाला एक बड़ा वहां गर्म मुद्दा रहा है ओपिछले कई दसकों से वहां पर भोश्चाला को लेकर कहीं ना कहीं सामाजिक एक वो माहो और अब सावीतरी ठाकूर को च्छे बिल्कुल तो थार भोष्चाला को हिंदु समाथ जो है माँ वाग्देवी का मंदर मांता है और जाहिद दौर पर अब स्यासी सुग्वगाहट बढ़ेगी तो इस मामने पर चर्चा और बढ़ेगी पुरीत पवन गौल आपको टीवी स् पढ़ेगी और कहिलाश वीजे वर्गी ने तो इशारो इशारो में यह تक कह दिया था कि टिकट कटने वाला है और महिला को टिकट मिलेगा या कोई सेंट्रल से कोई केंदरी नेत्रित वक को यहां पर आ सकता है उतर सकता है लेकिन सारी बाते बाद में अलाकि उन्होंने क प्राकी हुआ और टिकट मिल गया श्वंकर लारवानी को पवन पुनीत का आप से सवाल है कि तमाम बाते हुए कि अलाश वेज़ावरगी कभी उन्होंने जिक्र किया कि इशारों इशारों में कुछ का पिर कहते हैं मैं तो मजाग कर रहा था मजाग मजाग में हरियाना का क्या हाल कर गए वो देखिए सवाल यह है कि काफी जादा कुछ होना चाहिए था मंधन चिंतन लेकिन नाम रिपीट हो गया इन दौर को लेकर यह सवाल पुनीत का आप से पवन प्लीज देखिए अब हर चीज पर बीजेपी जो निर्तरत्त है उसने बहुत पहलू से मन्थन के और आपको याद हो के बीजेपी ने पहले 24 सीटों की घोशना मदप्रदेश में कर दी थी उसके बाद पांस सीट हैं बची थी उसके बाब जूद भी बीजेपी ने अपना कोर गु प्रति की बेटक भी होती है यानि कि हर पहलूप को लेकर मन्थन किया गया हर बात को लेकर मन्थन किया गया कि कौन कौन से उम्मीद्वार को लेकर क्या समीकर्ण फिट बैटते हैं छेत्रिय समीकर्ण क्या बन रहे हैं जाती का समीकर्ण क्या बन रहे हैं कौन नेता किस तर लियास से अगर देखा जाए तो उनमें सबसे ज़ा मुफीद समीकर्ण कौन सा फिट बैट रहा है उसको देखके जो है बीजेपी केंद्री नित्रतिय फैसला लेता है और फिर से इसलिए उन्होंने जो उज्जैन से जो है शंकर लालवानी को जो है फिर से इन दोर की बात कर जाती समीकर्ण फिट नहीं बैट रहा था या आसपास की सीटों के हिसाब से एक्वेशन जो था वो कहीं न कहीं फिट नहीं बैट रहा था यही कारण है कि शंकर लालवानी को फिर से रिपीट गया गया इसके साथ इन दोर आपने देखा कि जो जो अनिल फिरोजिया है 2595 की उसमें आपने देखा कि बहुत सारे नामों को रिपीट किया गया था अगर उत्रप्रदेश से बात करें तो 51 की लिष्ट में जीते हुए 44 के नाम की गोशना की थी और 44 के 44 के रिपीट कर दिया गया था तो यानि कि प्रदानमंतरी ये भरोसा दिखाना चाहते हैं कि म पारिस्ताथ उनके साथ कुछ लोग भी हैं मित्रेश बताइए इंदौर की जन्ता का क्या है मूँ शंकर लालवानी पर एक बार फिर बिजेपी का भरोसा पारिस्ताथ इंदौर के जो सांसा संकर लालवानी है इस वक्त इन दोर के जो सांसा संकर लालवानी है सब्सक्राइब करेंगे शंकर भीया का जो कारिकाल रहाए पाच वर्ष का उनकी सहस्ता सक्रीता और जनता के लिए बिल्कुल सहस्त सरल और आसानी से उपलब्द नेता हैं हम इंदोर की उनके लोकसभा के कारिकाल की पिछली बात करें तो शहर के चहुं मुखी विकास को उन् टमजूरी कराना हो चालえばश्चिमी बाइपास की स्किम्मशूर क्याद करें हम तो निश्तों करोड रूपे कonds को Zoom के लिए उनोंने मंजूर करा केंदर से मरत योजना के माधियं से तो बहुत अच्छा कारेकाल रहा है और सबसे बड़ी बाद शंकरव्या की सहस्ता सरलता सभी कारिकरताओं में उनको लोग प्रिये बनाती है कारेले का उद्गातन के लिए मुख्बंत्री जी खुद यहां पर आएं और आज और यहां पर तमाम बीजेबी के बड़े नेता मौझूद है लालवानी जी मौझूद है इसके बाद किता बड़ा सेलिब्रेटन होने वाला किस तरीके साफ लोग सेलिब्रेट करने वाले है क को बाद को प्रदानमंत्री देश के लिए कि और मौझ लोग से ताया हुड टाकि हम जाकर कमल के फूल कर ओपर बटन को दबाएं तो ने टायज लेख बंजेट का आ यूपर लाट रहा है हम आखड़े की तो बात नहीं करते हैं करें मगर जो भी जीत होगी वह एतयासिक भी कपолे सवा팀 और देशा क्या है क्या है कि 2019 और 2024 लेट कर पाएंगे जब ये नाम शंकर लालांबानी सामने आया तो यह जो बीजेपी के नेता अभी बाइट दे रहे थे वो बहुत चौक गए थे कि यह कौन सा नाम आगे आचानक से शंकर भया को टिकट दे दिया लेकिन अब यह अगर आप कोई डिवाइस खरीदते हैं तो ओके टेस्टेड बहुत लिखना जरूरी होता उसके पर चिपक काती है और पवन से बालाघाट के बारे में समझते हैं पवन बालाघाट से भारती पार्धी को टिकट दिया हलाकि माना जा रहा था कि यह तो विसेन साहब के परिवार में चली जाएगी सीट उनके पास टिकट चला जाएगा लेकिन बीजेपी नहीं यहां से चौका है अब बिल्कुल बालाघाट के यह ज्यादा चर्चा यही हो रही थी कि मौसमी विसेन को यह तो टिकट दिया जाएगा या हो सकता है गौरी शंकर विसेन को जिसको लेकर करके चर्चा भी थी और जब लिस्ट आई थी पहली लिस्ट उसमें जब पांच शहरों के नाम रोके लेकिन आज यह है क्लियर कर दिया गया है कि बिस्ट परिवार को मौकर नहीं दिया लेकिन जो नाम आया है महिला को टिकट दी गई है तो कहीं न कहीं इस से हो सकता है विसेन परिवाद नाराज हो लेकिन बीजेपी का खेमा जो है वो उत्साहित है कि महिलाओं को आगे बढ़ा रहे हैं और मोदी जी के वादे को पूरा करने का प्रयास किया जाए जे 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 चली मैं मैं आपको इस वक्त रोकना चाहूँगा बेहत खास पैनल भी हमाँ साथ ब को खरना साब के पास मैं आना चाहूँगा सबसे पहले यह जो लिस्ट आई है बले ही पांच नाम इसमें है इसको लेकर एक क्विक रेक्शन फिर अगला सवाल रहेगा जी बॉस यह जो लिस्ट में देख रहा हूं मुझे बहुत जादा आश्यरे नहीं हो रहा मैं अभी जो विधान सबस चुना हुए आकड़ों की बात कर लेते हैं लगबग उन पचास प्रतिशत वोटर बेसे जो बीजेपी का है एक प्रतिशत वोट मिला था नोटा को और समाजवादी पार्टी को मिला था आधा प्रतिशत चाहां सट सीट एसी ती जहां हम आदमी पार्टी की आगई मैला रिजर्वेशन आगया यह इतने विकास करें जो आगए अभी मोदी जी की जो लहर प्रबल और प्रकर हो गई तो यह बीजेपी के पक्ष में ही था और एक बात अप अंडरलाइन करके रखिए कि उस सीट से काला रुमाल भी आप खड़ा रखेंगे तो वो लेकिन सर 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 इसमें मेरा सवाल यह है कि आपने कहा कि कोई आश्यरी की बात नहीं है लेकिन बीजेपी को इसके लिए अलग से एकसराइस करनी पड़ी नाम तो रिपीट है सीटों पर लेकिन एकसराइस करनी पड़ी इसका मतलब कि बीजेपी को कहीं कुछ लग रहा होगा इसलिए तो hold की गई और आज पिर नामों का एलान होगा सर वो ऐसा है कि शादी आप 10,000 में करो या 10 करोड में करो एक तो फुपा नारा जोना ही होना है BJP का प्रयास हे रहता है कि जब पूरी party को मोदी जी ने मोदी का परिवार कह दिया तो संभा उता वो देख रहते हैं समीकरन कैसे बिठा है जिसे मैं 20 सेकेंड लेके शंकर लालवानी का कहना चाता हूँ कुछ मेरा उनसे भेट हुआ मिलना हुआ सरल, मृदुल सबसे बात करते हैं और party में और कोई सिंधी चेरा है नहीं सिए आने के बाद एक ये जाती है जो सिए से प्रभावित होती है सिंधी तो हो सकता है समीकरन साथ निकले कि सिंधी को दे दिया मेरे पास भी जो ख़बर की कटने वाले कि नहीं तो बात और भी अच्छी है लगातार खबर भी आरे की कॉंगरस से छोड़कर जा रहें बीजेपी के रास्ते उनके भगवा पटका ठाम रहे हैं लेकिन सवाल आपसे जो MP के पांच बचेवे नाम भी बीजेपी ने डिकलेर कर दिये कितनी बड़ी चिनौती कॉंगरस के लिए और आपके बचेवे नाम कब सामने आ रहे हैं लेकिन बात ये कि हम जनता की आवाज उठा रहे हैं जनता की वास्त्रिक चीजे हैं नौजवान को क्या चाहिए रोजगार चाहिए और महगाई महगाई चरम सीमा पहे हम विप्रक्ष के लोगों को काम है कि सत्था के मैं बैठे लोगों को जनता की आवाज है उसको उठाना और उसी मुद्दे पे हम चुनाओ के मैदान में होंगे चुनोती इसलिए नहीं हम मानतें इसको कि ये लोकतंत्र है और लोकतंत्र में एक व्यक्ति जीता है और एक हारता है हारने वाले का भी पांस साल चलता है उसको भी आवाज जन्ता की उठानी हो जीतने वाले की भी जम्यबारी है कि वो जनता की जो वास्थिविक जरूते हैं चाए वो महगाई का मुद्दा हो, चाए वो रोजगार का मुद्दा हो उन मुद्दों पर बात करें और अगर वो नहीं करते हैं तो मैं समझता हूँ कि कही न कही वो लोकतंत को कमजोर कर रहे तो इसलिए लेकिलिस्ट की बात हो रही थि और यह आपसे समझना चाह रहे हैं कि मुद्दे तो तंमाम है एक मुद्धा ये भी है टिकाव का कॉंग्रेस के लिए बहुत बड़ा मुद्धा है कि कौन टिक रहा है लेकिन उसमें जब यह प्रचार था जनता में चर्चा थी आम चर्चा तो तमाम भाजपा की लोग कॉंग्रेस में सामिल हो रहे थे तो यह जाने वाले इन पर ध्यान दे करके कोई पार्टी वो नहीं होता कि पार्टी में कुई चला गया तो बिचारदारा खतम हो गया कॉंग्रेस पार्टी पार्टी कर्ठी अहीं हो गया है कि जायो तो वेलकम जायो तो भीडारा चाईगरा थो प्रभावी नाम है और चुनाओ नरेंद्र मोदी जी की क्रेडिबिल्टी उनके ब्रांड के उपर लड़ा जा रहा है तो किसी को भी उम्मीद्बार बना दे जैसा कि नियुजेट्टिन के सर्वे में भी आया उसके पहले के भी सर्वे में कि मदप्रदेश में भारती जनता पार्टी 28 के 28 सीट तो जीत भी रही है उन्टीस में भी जीतने की संभावना है तो इसलिए जो कैंड़ेट आनिल फ्रोजिया जी यह हैं यह सावित्री ठाको रहे हैं बंटी साह हुए है यह भारती पार्दी जी यह अच्छे कैंड़ेट है और यह बहुत जमीन पर इनकी मजबूत पकड़ बात वही युवराज जी ने भी कहा था कि काला रुमाला करवा दीजे तो भी जीत मिलेगी तो बिलकुल और यह खास जो हमारे जो मेगा उपिनियन लगातार जारी है आप सभी हमारे साथ जुड़े बहुत बहुत शुक्रिया थोड़ा वक्त कम रहा ज्यादा रहा लेकिन कोशिच ही होती कि ज्यादा से ज्यादा रियक्शन हमें मिल सके